नमस्कार, वर्ड कब खतम हुआ और इंडिया हारा ऑफ कोस लेकिन हारने से पहले मतलब हारने से पहले मैं आपको बता दू किndया हारा तो जरूर लेकिन पूरे टूर्नमेंट में एक भी मैश नहीं हारी थी ये टीम, इस टीम का जो अचीवमेंट है इस से पहले कभी हमने दे चिसमत ऐस्ट्रेलिया की चल गई और इंडिया हार गई वरना इंडिया ने ऐसी टूर्नमेंट में हाराया था और बहुत बुरा आया था जरा स्टाटिस्टिक्स देखिये यह टीम सबसे बढ़िया टीम ती बहुत अच्छी टीम थी बढ़ी मेहनत कियो और बहुत अच्छा फाइनल में हार गए कोई फरक नहीं पढ़ता लेकिन एक चीज और कि इस टीम ने जो परफॉर्मेंस दिखाई है पाकिस्तानी जल जल के खाग हो गए दे और इंडिया हारा इसके बाद पाकिस्तानी बड़े खुश दिख रहे थे क्यों खुश दिख रहे थे इसलिए खुश देख रहे थे कि इंडिया हारा अच्छा पाकिस्तानी वो कौम है कि अपना बेटा बले ही फेल हो जाए लेकिन बडॉसी का नहीं वो साथ समंदर पारदूर ऑस्ट्रेलिया का बेटा पास हुआ येस तो जेशन मनेगा इनका अपना बेटा तो फेल हो गया टीम हारी सेमी फ जोड़े टीमों से हारे उसके बाद तुम इंडिया के हारने पे जेशन मन हरे हो वो भी फाइनल में फाइनल में पहुंचनी वाले ही तो शेड होते हैं बाकी गीदर तो पहले ही निकल गया एनिवेस मैं उनके उपर क्या बोलू इनको इनको शर्माया भी कुछ नहीं और इ कि खबर बढ़ी अच्छी है और इस खबर के तीछे की कहानी मैं आपको बताओं कर सारे दिन ये खबर घूमती रही लेकिन क्या है असलियत इस खबर की एक यूट्यूब चानल जो कि सारे कंट्रीज की एकॉनमी वो हर सेकिंड पर कितना बढ़ रही है वो बताती है वो ये हर सेकिंड पर कितना बढ़ रही है ये कैसे बताती है ये चीज है कि पिछले साल एकॉनमी कितना बढ़ी और इस साल वो कितनी बढ़ेगी उसको टोटल को सपोसिंग एक एकॉनमी है वो 100 बिलियों डॉलर से बाती है अब वो 100 बिलियों डॉलर को 365 दिन से डिवाइड करेग 60 से तो मिनिट के GDP आजाएगी कि एक मिनिट में कितना बढ़ रही है और उसको फिर 60 से डिवाइड करेगा तो हर सेकेंड की आजाएगी इस सेकेंड में कितना डॉलर बढ़े इसी हिसाब से वो प्रोजेक्शन्स लेती है ये जो यूट्यूब चैनल नहीं ये प्रोजेक्शन्स लेता है कि अगले साल तक ये एकॉनमी यहां पहुच जाएगी और यहां पहुचेगी तो इसका हर सेकेंड का निकाल के वो हर सेकेंड अमेरिका की एकॉनमी, चाइना की एकॉनमी, इंडियन एकॉनमी, बाकिसारी एकॉनमी हर सेकंड उसी हिसाब से यह बढ़ाता रहता है इसके पास actual figures नहीं होती no doubt about it कि हमारे ships पे कित्ता समान आ रहा है या हमारे पास से कित्ता समान जा रहा है actual figures इसके पास नहीं होती और actual figures को यह देखता भी नहीं हाँ यह कुछ महीमे में adjustment करते हैं और साल में तो 100% करते हैं जब सारी economies अपना actual figures दे देती हैं तो यह मैं मानता हूँ जिसके पास और भी counters है ठीक है अगर आप search मारेंगे na GDP per country तो यह आएगा और वो live GDP जिसके वो देखते हैं live GDP per country यही बाला channel आएगा यह नहीं इसके साथ दो तीन और आते हैं वो दो तीन जो और आते हैं कोई non-minnal देता है कोई PPP देता है यह है जो accurate आते हैं और इसने 4 trillion टच कर देता है अब ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल सही है मैं यह भी नहीं पोलना चाहूँगा कि यह बिल्कुल सही दूसरा कोई हो गोल्मेंट साथ हो वो बताएंगे यह लोग भी बताएंगे और Government of India खुद भी बताएंगी सब बताएंगे लेकिन क्योंकि इसका चलता है इसका live counter चलता है बाकी evaluate कर रहे हैं evaluate करने के बद वो अपनी figures बाद में देंगे उनको actual figures पर करना पड़ता है इसलिए time लेगा पहली चीज़ दूसरी चीज़ हो सकता है कि इसका counter जो है इसका तो counter रहे कि कितनी बढ़ेगी estimate पे और उस estimate पे यह बता देता है कि चीक है जी आज के दिल हर second में यतनी बड़ी हर minute में यतनी बड़ी evaluation दूसरे का है मतलब हमारी जो government का है या Goldman Sachs का है या दूसरों का है इन सब की evaluation एक calculation पर बेस्ट होती है वो actual terms पर बेस्ट होती है आप government की actual terms देंगी actual figures government देती है government की actual figures आएगी तो बाकि सब भी बताएगी actual figures month end पर आएगी इस महीने की तो government बोलेगी इस महीने की पिछले महीने की figure देगी इस महीने की November की figure December में आने चाहिए या एक quarter की figure आएगी तो वो time लेगा government भी वोई चीज़ बोलेगी इनकी जो evaluation है वो projections पर थी तो उसे साबसे कल वो figure touch होई कल figure touch होई जो इनकी जो figure touch होई है उसमें हो सकता है कि Indian economy थोड़ा तेज बढ़ी हो तो तेन दिन पहले touch कर गई हो या थोड़ा late बढ़ी हो थोड़ा slow रहा हो expectations से तो वो 10 दिन बाद touch करे figure touch करेगी दो महीने आरक पर figure ज़रू touch करेगी इसमें कोई शक नहीं इनकी calculations के साथ से यह और government की calculations आ जाएँगी यही फर्क है और कोई फर्क नहीं है लोग बोल रहेते figure गलत है लोग बोल रहेते जूट है saying सच बात यह है जूट नहीं है यह calculations पर था हमारी government भी calculation दिखाती है वाकि सब की भी calculation दिखाती है दस दिन आगे पीछे, वो सकता है कि हमारी एकॉनमी ने जदा तेज भागी हो, फिर क्या करोगे? इसका मतलब पहले चलेगी, पहले ही निकल गी वो फिकर, तो ये चीज़े हैं, इसमें थोड़ा बहुत उपन नहीं होता है, अब आगे बात करते हैं, आगे ये कि एक कार्गो जो है, वो होधी रेबल्स ने हाईजैक कर लिया है, ये इसरेल का था, और टर्की से इंडिया आला था, अभी तो हाईजैक कर लिया है, टर्की भी फसा है, और इंडिया भी अपने काम में है, और साथ में वहाँ पर इसरेल भी फसा है, इस पे एक्शन जरूर लिया बहुत गलत काम हुआ है यह होदी रेबिल्स जो हैं यह यमन के हैं और यह सौथे रेवे कोई परिशान करते हैं दूसरों में लेकिन इस्वेल का शेप है इंडिया आ रहता तर्की से आरता आक्शन जरूर लिया जाएगा इनको जरूर छुड़वाया जाएगा इसमें मामला आपको देखना पड़ेगा आंशन चल्दी होगा अब तीसरी कबर एक और कबर टी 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 पी फाइट उसने पाकिस्टानी सेक्योरिटी फॉर्सस का को मरदान में पूलिस टेशन पर बन्नू डिस्ट्रिक्ट में अटताइक किया है और कुछ पाकिस्टानी सेक्योरिटी को कुछ पाकिस्तानी फोर्स को प्राउलम भी जेलने पड़ी है मतलब कुछ मारे गए हैं कुछ बच्चे हैं कुछ क्यों पर कुछ क्याजवेल्टी भी बन्नू की पूरी कैजवेल्टी जैसे ही सामने आएगी हम आपको जरूर बताएंगे लेकिन उससे पहले बलुचस्तान के केंज डिस्ट्रिक्ट में तीन आईसाई के आफिसर्स को मारा गया ये भी ये भी बलुच लिबरेशन आर्मी का या बलुच लिबरेशन फर्ट का का काम है दो में से एक का काम है हमें अभी तक नहीं पता लेकिन आजाएगी ख़वर आपके पास पाकिस्तान इसे प्लाक आउट कर देता है इसलिए मैं बड़ा रहा हूँ ये जो हुआ है ये उनके फ्रीडिम फाइटर्स ने किया लेकिन हाँ मैं एक चीज़ ज़रूर बुलना चाहूँगा कि किसी भी तरीकी की वोयलेट्स ठीक नहीं है मैं उसको सपोर्ट नहीं करता लेकिन पाकिस्तान जो हमारे कंट्री में उसको वो जेश्न मनाते है शर्मानी चियोंनों को हम जेश्न नहीं मनाते है मैं सिर्फ खबर देते है मैं खबर देते हूँ मैं कोई जेश्न नहीं मना रहा वो जेश्न मनाते है यहां इंडियन मरा रहा यह शर्म उन्हें नहीं आती है हम तो करते हम अपना काम करते हम खबर देने का काम करते है पाकिस्तान ने धोका रश्या को दिया था अब हमस और फिरिस्तिन को भी दिया रश्या को दोका ऐसे दिया था कि रश्या से गेम लिया रश्या से तेल लिया और रश्या के खिलाव ही योक्रेन को वेपन्स दिये ये काम क्यों दूसरी चीज़ अब पाकिस्तान ने हमस के खिलाव यानि कि फिलिस्तिन के खिलाव इस्रेल को वेपन्स दिये ये खबर खुल 55 mm shells जो है इस्रेल को export कर रहे हैं क्योंकि global supplies इसमें कम पढ़ रही हैं इसलिए कर रहा है और उसके लिए पैसा दे रहा है पैसा मिल रहा है डॉलर के लिए कुछ भी कर सकते हैं डॉलर के लिए किसी को भी दोका दे सकते हैं फाल तो मुस्लिम उम्मा चीखते फिर दे नहीं इन और शौलित रहा है नो घान इयरबेस में हत्यार रखे गए वहाँ से यह बाहरीन गया बाहरीन से ओमान गया और पहरीन से साइबरस गया और साइब todavía इसमें से और इस्रेश समान निकाल ला गया इसमें से और वो अपनली बोला कि हम फिलिस्तीन के सपोर्ट में नहीं है। हम इसुरियल को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अडियानी ये भी बोला, कि फिलिस्तीन के आदमी जो, उनको, उनको, लोगों को, इनने संट लोगों को बचाना चाहिए। हेता हमस के खिलाव था और इसे टेलरीं स्ट्रा-टाइक बता है इंडिया सीधे सीधे सपोर्ट में आया है इस्रेल के यह सीधे सीधे नहीं आते। इनके लोग बोलते ही हम घाजा जा रहे ह吗 चले जाते हैं कतर, वहाँ से वापस आ जाते हैं ये सब ड्रामा कर रहे हैं, सब जूट बोल में पैसा कमाने के लिए इस पाकिस्तान पे कोई नहीं भरोसा कर सकता तो मुसल्मान कैसे करें इसे के साथ एक और प्रवाइट जाते हैं हाजिर होंगे अभी के लिए नमस्कार, तरन्यवाद, चेह के लिए